हेलो गाइस, vedic maths की इस सीरीज़ में हम vedic maths के सभी 16 सूत्रों को एग्जाम्पल के साथ डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला सूत्र है एकाधिकेन पूर्वेन। इसका मतलब होता है पहले से एक अधिक, यानी कि कोई भी संख्या हमारे पास है उसका एकाधिकेन पूर्वेन होगा उससे जस्ट अगला नंबर। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे पास एक संख्या है 8, तो इसका एकाधिकेन पूर्वेन होगा 9। ओके, इसका यूज़ हम कहाँ कहाँ पर करने वाले हैं? इसका यूज़ हम तीन परिस्थितियों में करते हैं। पहला है किसी संख्या का वर्ग निकालने के लिए, स्क्वायर निकालने के लिए। दूसरा है रिकरिंग डेसिमल, यानी कि आवर्ती दशमलव जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। और तीसरा है पार्शियल फ्रैक्शन, यानी कि इंटीग्रेशन के लिए। ये हम जब हाई स्टैंडर्ड की क्लासेस में पढ़ते हैं वहाँ पर इसका यूज़ होता है। तो आज हम इन दोनों के बारे में जानने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले हम चलते हैं स्क्वायर के पास में। स्क्वायर कैसे निकालना है, यहाँ पर एक कंडीशन दी गई है। कंडीशन क्या है कि लास्ट में हमारे पास क्या नंबर होना चाहिए, 5, यानी कि जो यूनिट यूनिट डिजिट है, इकाई का अंक है, वो हमेशा क्या होना चाहिए, 5 होना चाहिए। इसको निकालते कैसे है, देखो एग्जाम्पल के तौर पर हमने एक संख्या ली 25 और इसका हमें क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो एकाधिकेन पूर्वेन क्या कहता है, ध्यान से देखना, जो हमारा इकाई का अंक है इसका तो स्क्वायर होगा ही होगा, ये हमेशा क्या रहेगा, 25 रहेगा। इकाई के अंक के अलावा जो भी यहाँ पर नंबर है उसको क्या करना है, उससे जस्ट अगले नंबर से, यानी कि दो का एकाधिकेन पूर्वेन क्या होगा, 3, इससे जस्ट अगला नंबर 3, इनको आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है और वो यहाँ पर लिख देना है। तो हम बोलेंगे 25 का जो स्क्वायर यहाँ पर आया है वो कितना आया है, 625। और एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो हमें निकालना है 65 का स्क्वायर, तो फिर से वही 5 का स्क्वायर तो 25 आएगा ही आएगा, 5 के अलावा जो भी नंबर यहाँ पर है उससे जस्ट अगले नंबर के साथ इसकी मल्टीप्लाई करनी है, यानी कि 5 यहाँ पर था इकाई का अंक, बचा हुआ क्या है 6, तो 6 से जस्ट अगला नंबर कौन सा है 7, और इसकी आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 42। तो 65 का जो स्क्वायर यहाँ पर होगा वो होगा 4225। और एग्जाम्पल ले लो, मान लो हमें निकालना है 95 का स्क्वायर, क्या करेंगे? सबसे पहले जो इकाई का अंक है उसका स्क्वायर करेंगे 25, और इकाई के अंक के अलावा जो भी नंबर यहाँ पर बचा है उससे जस्ट अगले नंबर के साथ इसकी मल्टीप्लाई करेंगे। तो 9 से अगला नंबर कौन सा है? 10। तो 10 की मल्टीप्लाई किससे? 9 से, और वो हम यहाँ पर लिख देंगे। ठीक है, और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो हमें 115 का स्क्वायर निकालना है। ओके, क्या करेंगे? यूनिट डिजिट यानी कि इकाई का अंक कितना है? 5, इसका 25। इकाई के अंक के अलावा जो भी नंबर है अब कितना है यहाँ पर? 11। तो 11 से अगला नंबर क्या होगा? 12। तो 12 की मल्टीप्लाई करनी है किसके साथ? 11 के साथ। और जब 12 की मल्टीप्लाई 11 के साथ करते हैं तो कितना आएगा? 132। तो इसका जो स्क्वायर होगा वो कितना होगा? 132 25। आई होप आप लोगों को ये वाला मेथड समझ में आया होगा। यहाँ पर हम स्क्वायर निकालते हैं, लेकिन यहाँ पर कंडीशन क्या दी गई है? कंडीशन ये है कि लास्ट में इकाई का अंक 5 होना कंपलसरी है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला है हमारा रिकरिंग डेसिमल, यानी कि आवर्ती दशमलव जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल 1/3, तो हम इसको कैसे लिखते हैं? Zero point three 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 three, ऐसे ये चलता जाता है, यानी कि अशांत दशमलव इसको हम कह सकते हैं। और इसको हम डिनोट करते हैं 0.3 और इसके ऊपर हम लगा देते हैं बार। तो इस तरीके के जो फ्रैक्शंस हैं उनकी वैल्यू निकालने के लिए भी हम एकाधिकेन पूर्वेन का यूज करते हैं। ओके, करते कैसे हैं ध्यान रखना। देखो, इसके लिए हमें वो संख्या बनानी है जिसमें हर में बढ़ाने पर इकाई का अंक 0 हो जाए। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मुझे 1/7 का निकालना है। हमारा जो जनरल मेथड है कैसे निकालते हैं, हम निकालते हैं 1 यहाँ पर रखा 7, तो यहाँ पर 0.0 लगाया, 1 पे गया 7, 3 बचा, 0 ले लिया, 4 पे गया 28, फिर 2 बचा, फिर से 0 लिया, 2 पे गया 14, 6 बचा, फिर से 0 लगा दिया, 8 पे गया 56, 4 बचा, फिर से 0, 5 पे गया 35, यहाँ पे 5 0, फिर से कितने पे गया 7 पे 49, फिर से कितना बच गया 1, फिर से 0। यानी कि यहाँ से अब फिर से ये क्या करना शुरू कर देगा, रिपीट शुरू कर देगा। तो हम इसके ऊपर बार लगा देते हैं। ये तो हमारा जनरल मेथड है जो हम पढ़ते हैं। इसको हम सिंगल लाइन में कैसे सोल्व करेंगे वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, देखो करना क्या है, सबसे पहले मैंने क्या बताया, जो हमारे पास हर है उसको ऐसा बनाना है कि उसको एक बढ़ाने पर, एक नंबर बढ़ाने पर जीरो आए, इकाई का अंक क्या आए, जीरो आए। तो हम वन बाई सेवन को क्या लिख सकते हैं, अगर सात से ही मल्टीप्लाई कर दें और सात से ही डिवाइड कर दें तो कोई फर्क पड़ा नहीं, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं सेवन बाई फोर्टी नाइन। ठीक है, और मैंने क्या बोला था, ऐसी संख्या होनी चाहिए कि हर में जब हम एक बढ़ाएं तो इकाई का अंक जीरो आए, तो हम इसको लिख सकते हैं सेवन बाई फिफ्टी। ओके, हमने एक बढ़ा दिया है, एकाधिकेन पूर्वेण का यहाँ पर यूज कर रहे हैं। जो जीरो है उसको हम एलिमिनेट करेंगे यहाँ पर। अब क्या करना है, देखो राइट साइड से लिखना शुरू करेंगे लेफ्ट साइड की तरफ। जो हमारा अंश है, ऊपर का है, न्यूमिनेटर है, उसको सबसे पहले लिखा। यहाँ पर कितना है, सेवन है। ओके, अब सेवन की मल्टीप्लाई हमें करनी है हर से, जो हमारा डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर है। फाइव के साथ मल्टीप्लाई, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव थ्री हमने कैरी रखा। अब फिर से फाइव की मल्टीप्लाई फाइव के साथ ट्वेंटी फाइव, थ्री कैरी था, ऐड किया ट्वेंटी एट, एट रखा, टू फिर से हमने कैरी रखा। अब फाइव की मल्टीप्लाई किसके साथ करनी है, एट के साथ, फोर्टी बना, टू कैरी था फोर्टी टू, टू हमने रखा, फोर कैरी किया, फाइव की मल्टीप्लाई टू से टेन, फोर कैरी था, ऐड किया, यहाँ पर कितना वन, फाइव की मल्टीप्लाई फोर से ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन हो गया, वन रखेंगे, टू फिर से। अब देखो फाइव टू जा टेन, सॉरी फाइव वन जा और टू कैरी था, यहाँ पर फिर से कितना बन गया सेवन, यानी कि ये फिर से यहाँ से रिपीट करना शुरू करेगा। तो हम क्या कर लिख सकते हैं इसको, जीरो पॉइंट, ये इधर वाला देखो one four two eight five seven, और इसको हम क्या लगा देंगे, बार लगा देंगे। ओके, और एग्जाम्पल लेते हैं जिससे आप और अच्छे से इसको समझ पाएँ। मान लीजिए हमने एक एग्जाम्पल लिया one by thirteen. Okay, one by thirteen हमें क्या बनाना है, जो हमारा डिनोमिनेटर है उसको ऐसी संख्या बनानी है कि उसको अगर हम एक अधिक करें तो जो हमारा इकाई का अंक है, यूनिट डिजिट है, वो जीरो आए। तो हम इसको कर सकते हैं थ्री से मल्टीप्लाई और थ्री से डिवाइड। तो यहाँ पर क्या बनेगा, थ्री बाई थर्टी नाइन।
और थ्री बाई थर्टी नाइन को हम क्या लिखेंगे, थ्री बाई फोर्टी। यहाँ पर हमने क्या किया है, EkadhikenaPurvena का यूज किया है। फिर से जीरो को हमने क्या किया, एलिमिनेट किया और यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले जो हमारा न्यूमिनेटर है उसको यहाँ पर लिखेंगे। अब जो हमारा डिनोमिनेटर है, हर है, उसकी यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे। फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू लिखा, वन कैरी। अब फोर टू, फोर टू जा एट और वन कैरी था नाइन। अब फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, सिक्स लिखेंगे, थ्री कैरी। फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और थ्री ट्वेंटी सेवन, सेवन लिखा, टू कैरी। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट और टू थर्टी, जीरो रखा, थ्री कैरी। यहाँ पर जीरो रहेगा और ये थ्री कैरी था तो थ्री को एज इट इज लिख दिया। अब फोर थ्री जा कितना, ट्वेल्व, वन कैरी। फोर टू जा एट वन नाइन, यानी कि इसके बाद से ये फिर से अपने आप को क्या करना शुरू कर दिया, रिपीट करना शुरू कर दिया। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिखेंगे zero point zero seven six nine two three और इसको हम क्या लगा देंगे, बार। ये इसका क्या है, सॉल्यूशन है। ओके, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। वन बाई थर्टीन का भी हमने निकाला। अगला हमारा वन बाई सेवनटीन, इसको हम कैसे लिखेंगे, देखो वन बाई सेवनटीन को हम लिख सकते हैं सेवन से ही मल्टीप्लाई किया, सेवन से ही डिवाइड किया, तो हमारे पास बन गया सेवन बाई वन वन नाइन। और EkadhikenaPurvena की सहायता से हम इसको लिखेंगे सेवन बाई वन ट्वेंटी। यहाँ पर जीरो क्या रहेगा, एलिमिनेट। तो अगला हमारा स्टेप क्या रहता था, जो हमारा अंश है इसको हमें सबसे राइट साइड में लिखना है, उसके बाद जो हर है उसके साथ मल्टीप्लाई करनी है। बारह गुना सात, बारह सात चौरासी, चार आठ हमारा क्या रहेगा कैरी, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और आठ छप्पन, पाँच कैरी, बारह छंग बहत्तर, बहत्तर और पाँच सतहत्तर, सेवन फिर से कैरी, बारह सात चौरासी और सात इक्यानवे, नाइन कैरी, बारह एकम बारह और नौ इक्कीस, तो वन टू फिर से कैरी, बारह एकम बारह और दो चौदह, फोर वन कैरी, बारह चौक अड़तालीस और एक उनचास, फोर कैरी, बारह निम्मा एक सौ आठ और चार एक सौ बारह, तो दो रखेंगे, ग्यारह कैरी हो गया, बारह दूनी चौबीस और ग्यारह पैंतीस, तो पैंतीस का पाँच रखेंगे, तीन हम कैरी रखेंगे, बारह पंजा साठ, साठ और तीन तिरसठ, तीन छः कैरी, बारह तिया छत्तीस और छः बयालीस, दो चार हमारा कैरी, बारह दूनी चौबीस और चार अट्ठाईस, दो कैरी, बारह बारह अठी छियानवे और दो अट्ठानवे, नाइन कैरी, बारह अठी छियानवे छियानवे और नौ कितना, एक सौ पाँच, फाइव टेन हमने क्या रखा, कैरी। तो बारह पंचो साठ, साठ और दस कितना, सेवेंटी, ठीक है। बारह सात चौरासी, फिर से फोर एट कैरी, बारह चौक अड़तालीस और आठ छप्पन पाँच। अब देखो यहाँ इतना होने के बाद ये अपने आप को फिर से क्या कर रहा है, रिपीट करना शुरू कर दिया है। यानी कि इसका जो आंसर होगा ना वन बाई सेवनटीन का, हम इसको लिख सकते हैं zero point zero five eight eight two three five two nine four one one seven six four seven, और इसको हम क्या कर देंगे, बार कर देंगे। यानी कि ये इतने के बाद फिर से अपने आप को क्या करेगा, रिपीट करेगा, ठीक है। तो ये हमारा था एकाधिकेन पूर्वेण का यूज। आई होप आप लोगों को ये वाला मेथड समझ में आया होगा। Okay, thank you.